Musical hacker channel में आपका स्वागत है। मैं sunil Kumar आज फिर से आपके लिए लेकर आज हूं एक इंटरेस्टिंग वीडियो। तो आज है हमारे पास poco x to. तो आज हम करेंगे इस मोबाइल फ़ोन की अनबॉक्सिंग और जानेंगे किस तरह का ये मोबाइल फ़ोन रहता है, कितने प्राइस में है और हमें इसको खरीदना चाहिए या नहीं, वो सभी बातें आज हम जानेंगे इस वीडियो में। तो जानने के लिए देखते रहिए इस वीडियो को। Poco x to है जो फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है, तो मैंने इसको फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है। तो चलिए बॉक्स को ओपन करके देखते हैं किस तरह की पैकिंग में हमें poco x to देखने को मिल जाएगा। तो ये रहा हमारा poco x to. इस बॉक्स को रखते हैं साइड में। तो आप देख ही रहे होंगे poco x to आगे की तरफ हमें देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरह की बॉक्स पैकिंग हमें इसमें देखने को मिल जाएगी और आगे की तरफ यहाँ लिखा हुआ है reality flow one twenty hertz. Back side में चलते हैं और कुछ डिटेल इस पर पढ़ते हैं जो इन्होंने मेंशन की हुई है। अगर मैं बात करूँ इसकी डिस्प्ले साइज के बारे में तो डिस्प्ले साइज रहता है six point six seven inch, dual in display camera, यानी कि फ्रंट में हमें दो कैमरा देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद इसमें क्वाड कैमरा सेटअप हमें देखने को मिल जाता है। बैक साइड में तो उन्होंने लिखा हुआ है flagship sixty four M P A I quad camera और जो फ्रंट कैमरा रहते हैं बीस प्लस दो मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ प्रोसेसर की तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सात सौ तीस का इसमें प्रोसेसर हमें देखने को मिल जाता है, जो कि लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी पे काम करता है और आठ नैनोमीटर हाई परफॉर्मेंस के साथ हमें ये प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर हमारे लिए रहेगा। अगर मैं बात करूं बैटरी की तो पैंतालीस सौ एम ए एच की इसमें बैटरी हमें देखने को मिल जाएगी और बॉक्स के अंदर हमें इसमें सत्ताईस वोल्ट का फास्ट चार्जर भी देखने को मिलेगा। तो चलिए टाइम न वेस्ट करते हुए देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या कंटेंट्स मिल जाते हैं। तो कुछ इस तरह के बॉक्स कंटेंट हमें poco x to के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं इस अडेप्टर की तो सत्ताईस वोल्ट का हमें अडेप्टर देखने को मिल जाता है, जो हमारे मोबाइल फ़ोन को काफ़ी फास्ट चार्ज करेगा। तो ऊपर की तरफ आप लोगों देख रहे होंगे कि एम आई का ये अडेप्टर रहता है और जो पोको है वो भी एम आई का सब ब्रांड ही है। Then उसके बाद अगर मैं बात करूं इस केबल की तो सी टाइप में हमें एक केबल देखने को मिल जाएगी। उसके बाद हमें एक यूज़र मैनुअल भी इसके अंदर देखने को मिल जाती है, जो कि रहती है कुछ इस तरह की। उसके बाद हमें इसके अंदर एक सिम इजेक्टर टूल भी देखने को मिल जाता है, तो इसको रखते हैं साइड में। और बॉक्स के अंदर हमें एक केस भी देखने को मिल जाएगा, जो हमारे मोबाइल फ़ोन को काफ़ी अच्छी प्रोटेक्शन प्रोवाइड देगा। काफ़ी अच्छा ये केस हमें देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की तरफ। तो कुछ इस तरह की पैकिंग में हमें ये मोबाइल फ़ोन देखने को मिल जाता है। तो इसका रैप मैं उतार देता हूँ, बैक साइड से इसकी लुकिंग दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरह की ये लुकिंग है। दरअसल मैंने इसको ब्लू कलर में ऑर्डर किया, काफ़ी अच्छा मुझे ये कलर लगा। तो चलिए अब हम वीडियो में आगे देखते हैं कि किस तरह का हमारा ये मोबाइल फ़ोन रहता है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस मोबाइल फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में। तो इस मोबाइल फ़ोन में हमें बैक साइड में क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। जो मेन कैमरा रहता है चौंसठ मेगापिक्सल का और डेप्थ सेंसिंग के लिए हमें दो मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। और इसमें जो माइक्रो कैमरा है दरअसल वो भी टू मेगापिक्सल का रहता है और अल्ट्रा वाइड के लिए इसमें एट मेगापिक्सल का कैमरा दिया है। नीचे की तरफ हमें फ्लैश देखने को मिल जाती है और साइड में लिखा हुआ है sixty four megapixel A I super camera. दरअसल जो हमारा कैमरा है वो कुछ इस तरह से उभरा हुआ है। दरअसल जो आप देख रहे होंगे ये सर्कल, ये पूरा उभरा हुआ नहीं हमें देखने को मिलता। उसके बाद नीचे की तरफ हमें पोको की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है जो कि कुछ इस तरह की है। बैक साइड में अगर मैं बात करूं तो कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन इन्होंने प्रोवाइड की है। तो चलिए अब हम चलते हैं इस मोबाइल फ़ोन के साइड में। तो साइड में हमें ऊपर की तरफ वॉल्यूम अप डाउन के लिए रोकर बटन देखने को मिल जाएगा। नीचे की तरफ जो बटन रहता है हमारे डिवाइस को ऑन या ऑफ करने के लिए या लॉक अनलॉक करने के लिए, दरअसल इसी बटन के अंदर हमें फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो आगे की तरफ हमें three point five M M audio jack देखने को मिलता है। नेक्स्ट हमारा रहता है टाइप सी पोर्ट चार्जिंग के लिए। उसके आगे की तरफ प्राइमरी माइक देखने को मिल जाता है। उसके बाद स्पीकर ग्रिल इसमें दी गई है। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके दूसरी साइड। तो यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है सिम ट्रे। तो चलिए मैं सिम ट्रे भी आपको निकाल के दिखा देता हूँ कि किस तरह की इसमें सिम ट्रे हमें देखने को मिल जाएगी। तो इसके अंदर हमें हाइब्रिड सिम ट्रे देखने को मिल जाती है, यानी कि या तो हम इस मोबाइल फ़ोन में दो सिम यूज़ कर पाएंगे या फिर एक सिम के साथ मेमोरी कार्ड को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके ऊपर की तरफ। तो ऊपर की तरफ हमें इसमें सेकेंडरी माइक्रोफोन और I R blaster देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो चलिए अब हम इस मोबाइल फ़ोन को आगे की तरफ से बात कर लेते हैं। तो इस मोबाइल फ़ोन में हमें six point six seven inches की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि रहती है full H D plus I P S display. और जो इस पर प्रोटेक्शन है दरअसल वो रहती है कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास फाइव की। और ऊपर की तरफ अगर मैं चलूँ तो यहाँ पे हमें स्पीकर ग्रिल देखने को मिल जाता है। और आप कैमरा सेटअप देख ही रहे होंगे कि इसमें दो कैमरा हमें देखने को मिल जाते हैं, जो कि पंच होल डिज़ाइन में बनाए हुए हैं। जो प्राइमरी कैमरा रहता है वो रहता है बीस मेगापिक्सल का और जो सेकेंडरी कैमरा इसमें दिया गया है वो रहता है डेप्थ सेंसिंग के लिए दो मेगापिक्सल का। तो कुछ इस तरह का हमारा मोबाइल फ़ोन रहता है। तो काफ़ी अच्छे और ब्राइट कलर हमें स्क्रीन में देखने को मिल रहे हैं। तो काफ़ी अच्छी डिस्प्ले हमें इसके देखने को मिल जाती है। तो चलिए अब हम चलते हैं सेटिंग में और बताते हैं आपको इसमें जो पोको ने हाईलाइट किया हुआ है कि इसका जो रियलिटी फ्लो है वो रहता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़। तो यहाँ पे हम डिस्प्ले सेटिंग में जाके रिफ्रेश रेट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ किया हुआ है, तो आप फ्लो देख ही रहे होंगे कि इस तरह का इसका फ्लो है। तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स हमें देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब हम चलते हैं सेटिंग में दोबारा से और जानते हैं कौन सा यू आई इसमें दिया गया है। तो इसमें जो यू आई है दरअसल वो रहता है M I U I eleven point zero point three. उसके बाद अगर मैं चलूँ इसके एंड्रॉयड वर्जन पे तो एंड्रॉयड वर्जन इसके अंदर एंड्रॉयड टेन हमें देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब हम इसमें देख लेते हैं कि कितना हमें स्पेस खाली मिलेगा। तो इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है one twenty eight G B है, लेकिन अवेलेबल है जो one zero nine G B हमें इसमें अवेलेबल मिल जाएगी। तो चलिए अब हम चलते हैं इसमें इसके लॉक अनलॉक फीचर्स की ओर। तो मैंने इसमें दरअसल डाटा पहले ही ऐड किया हुआ है, तो मैं अपना अंगूठे से इसको ओपन करके दिखा देता हूँ कि कितनी फास्ट तरीके से ये ओपन करता है। तो जैसे ही मैं इस पर सेंसर पे अपने अंगूठे को रखता हूं तो अनलॉक हो जाता है। उसके बाद मैं दरअसल अब फेस डाटा से इसको चेक कर लेता हूं। तो मैंने फेस डाटा इसमें ऐड किया हुआ है, तो आप देख ही रहे होंगे दरअसल मैंने इस फिंगर को नहीं ऐड किया हुआ। तो ये फेस डाटा से हमारे फेस को रिकॉग्नाइज करके मोबाइल फ़ोन को ओपन कर देता है या फिर इसको अनलॉक कर लेता है। तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स हमें फेस लॉक का और इसमें जो फिंगरप्रिंट सेंसर है उसका देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब हम चलते हैं कैमरा की ओर कि कैमरा क्वालिटी किस तरह की रहेगी। तो इसमें हमें काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं और काफ़ी सारे इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि slow motion, short video, video. तो फोटो मोड में हमें वाइड के लिए भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं कि हम इसको कितना वाइड करना है, तो आप देख ही रहे होंगे। नेक्स्ट हमें चौंसठ मेगापिक्सल कैमरे का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पोर्ट्रेट का भी एक इसमें ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद नाइट का है, पेनोरमा है, प्रो मोड हमारा दरअसल हमें उसके अंदर रो डाटा मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे ऊपर की तरफ देख ही रहे होंगे, तो मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ। तो अगर मैं प्रो से फ़ोटो खींचूंगा तो वो हमारी जो डाटा है या फिर फ़ोटो होगी वो रो हमें मिल जाएगी। तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन इसमें देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब हम चलते हैं वीडियो मोड में और देखते हैं कि कितने एफ पी एस पर ये वीडियो रिकॉर्ड करेगा। तो मैं जाता हूँ सेटिंग में। तो सेटिंग में आप देख ही रहे होंगे कि वीडियो क्वालिटी है जो वो सात सौ बीस, एक हज़ार अस्सी और उसके बाद फोर के पे भी ये रिकॉर्ड कर सकता है, जिसका फ्रेम रेट होगा थर्टी एफ पी एस। तो कुछ इस तरह की इसमें हमें क्वालिटी देखने को मिल जाती है। बाकी कैमरे के लेकर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और बताऊंगा कि वीडियो क्वालिटी क्या रहती है, कैमरा क्वालिटी क्या रहेगी इस मोबाइल फ़ोन की, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखना। बाकी मैं फ़ोटो अटैच करूंगा सेल्फी और बैक कैमरे से कि किस तरह के इसका कैमरा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल जाती है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि किस तरह के कलर में ये मोबाइल फ़ोन अवेलेबल है और कौन से कौन से इसके वेरिएंट रहते हैं। तो दरअसल तीन कलर वेरिएंट में अवेलेबल है, ब्लू, पिंक और रेड। मुझे फेवरेट लगा मेरा ब्लू कलर। उसके बाद अगर मैं चलूँ इसके वेरिएंट के बारे में तो इसमें हमें तीन वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। जो सबसे छोटा वेरिएंट है वो रहता है छः जी बी चौंसठ जी बी में, जिसका प्राइस है पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। उसके बाद जो मैंने ये वेरिएंट खरीदा है वो रहता है छः जी बी एक सौ अट्ठाईस में, उसका प्राइस रहता है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, यानी कि सत्रह हज़ार। जो सबसे बड़ा वेरिएंट है वो रहता है बीस हज़ार रुपये का और उसमें हमें आठ जी बी की रैम और उसके अंदर हमें to fifty six G B की इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगी। तो मुझे ये मीडियम वाला डिवाइस काफ़ी अच्छा लगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको पता लग गया होगा कि किस तरह का ये मोबाइल फ़ोन रहता है। मुझे ये मोबाइल फ़ोन काफ़ी अच्छा लगा, इसके फीचर्स वाइज इसका प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है, तो मैं इसको पर्सनली यूज़ करूँगा। और अगर आपको कोई इससे रिलेटेड प्रॉब्लम हो मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड, तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका मैं आपको आंसर ज़रूर दे दूंगा। और मैं इन फ्यूचर इससे रिलेटेड यानी poco x to से रिलेटेड भी वीडियो बनाता रहूँगा, इनके हिडन फीचर्स वगैरह की। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी और फ़ायदेमंद लगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कुछ इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल the musical hacker को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इन फ्यूचर मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा कुछ इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो। तो हंसते रहिए, हंसाते रहिए।